हेलो दोस्तों, welcome back to my new channel the biker Sameer. उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले ब्रांड न्यू jawa 350 के बारे में, जो दोस्तों इस वीडियो में कंप्लीट इसका रिव्यू करने वाले हैं। क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में आप इसे खरीद सकते हैं। और आपको बता दूं, this is brand new Jawa 350। ये jawa 42 थी ओल्ड मॉडल, कंपनी ने नई मॉडल लाई 350, और इसमें बहुत अच्छे खासे कंपनी ने जो चेंजेस किए हैं उसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचता रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिल रही है। अब जाहिर सी बात है, अगर हम कोई भी चीज़ खरीदने वाले हैं, खरीदने की सोच रहे हैं, तो सबसे पहले हम अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि भाई हमारे पास पैसा कितना है। जितना हमारे पास बजट होता है, जितना हमारे पास पैसा होता है, उसके हिसाब से हम किसी चीज़ को डिसाइड करते हैं। दोस्तों आपको मैं बता दूं, ये एक्स रूम प्राइस आ रही है लगभग टू लाख सेवेंटीन थाउजेंड, दो लाख सत्रह हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर ले दोस्तों इसकी On Road Price के बारे में, तो पहले आपको मैं क्लियर कर दूं, हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के R T O and insurance charges में फ़र्क होता है। ये बाइक हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में On Road Price आ रही है लगभग two lakh fifty five thousand, दो लाख पचपन हज़ार रुपये के आसपास की है हमारे यहाँ On Road Price देखने को मिल रही है। बाकी आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए इसके रिव्यू में आते हैं। सबसे पहले आपको पता है इसकी की यहाँ पे लगती है, यहाँ पे की लगती है इसकी, तो यहाँ से मैं इसे ऑन करता हूँ। ऑन किया मैंने। सबसे पहले अगर फ्रंट लाइट में आएंगे तो आप देखेंगे छोटी सी जो पायलट लैंप है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। देख पा रहे हैं लाइट में भी आपको छोटी सी jawa की बैचिंग मिल रही है। मेन लाइट में दोस्तों इसमें आपको हेलोजन लाइट देखने को देखने को मिल जाती है, जिसकी आप लाइट देख पा रहे हैं। ये आपको sixteen and double five watt की जो बल्ब है कंपनी ने आप इसमें दिया है, जिसकी इल्यूमिनेशन और जो विजिबिलिटी होती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। और लाइट की जो क्वालिटी है वो भी आपको बहुत सुपर देखने को मिलेगी। जो टर्न सिंगल लैम्प है वो भी आपको राउंड शेप पे जो बल्ब टर्न सिंगल लैम्प है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। टर्न सिंगल लैम्प भी जो इसके काफ़ी अच्छे हैं। प्लस आप देख पा रहे हैं ये बाइक का हॉर्न है और कंपनी ने छोटी छोटी चीज़ों में भी काम किया है। देख पा रहे हैं हॉर्न में भी छोटी सी jawa की बैचिंग दी हुई है। तो ये चीज़ जो है मुझे काफ़ी ज़्यादा इसकी अच्छी लगी कि कंपनी ने छोटी छोटी चीज़ों में बहुत अच्छी तरीके से ध्यान दिया है। बात करें फ्रंट सस्पेंशन के बारे में, फ्रंट में दोस्तों इसमें आपको टेलीस्कोपिक फॉक्स आते हैं, but which is very premium suspension. और आप देख पा रहे हैं ये जो कैप का डिज़ाइन है ये कितना ज़्यादा मैच हो रहा है इस कलर से। और भाई इस बार पेंट क्वालिटी देखो, पेंट क्वालिटी तो भाई मानना पड़ेगा, jawa की पेंट क्वालिटी बहुत सुपर रही है हमेशा से, और इस बार और ज़्यादा बेहतर किया इन्होंने। टायर साइज में फ्रंट में आपको वन वन जीरो नाइन्टी के आसपास के टायर साइज मिलेंगे, जो कि एटीन इंच व्हील के साथ में आते हैं। बात कर ली दोस्तों ब्रेकिंग के बारे में। ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में दोस्तों इसमें आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिलता है। जी हाँ दोस्तों, एबीएस है जो कि डुअल चैनल एबीएस आपको बाइक में मिलेगा। बात करें प्लेट साइज़ के बारे में, तो फ्रंट में आपको इसमें टू एटी, दो सौ अस्सी एम एम की जो प्लेट साइज़ है वो आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है। प्लस यहाँ पे फ्रंट में आपको बाइब्रे की जो ब्रेकिंग प्ले कैलिपर्स है वो आपको देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी प्रीमियम और काफ़ी अच्छे होते हैं। बात करें इसके इंजन के बारे में दोस्तों, आपको बता दूं इंजन टाइप में single cylinder four stroke liquid cool D O S C जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, ये मैक्सिमम पावर में 22.57 के आसपास की पीएस पावर जनरेट करती है। मैक्सिमम टॉर्क में 28.1 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। मतलब कंपनी ने इसकी पावर कम की है पुराने वाली मॉडल 42 से, उसमें 27 की पीएस पावर आती थी, इसमें 22 है। लेकिन इस पावर कम करने का कारण है सिटी पर्पस। अगर आप सिटी में भी राइड करेंगे तो कोई भी नॉकिंग साउंड नहीं आएगा और सिटी में भी आप इसमें इजीली मज़े ले सकते हैं। सिटी के लिए भी अभी ये बेस्ट हो गई है, ठीक है। कूलिंग सिस्टम में लिक्विड कूल इंजन मिलता है, आप देख पा रहे हैं कंपनी ने काफ़ी बड़ा सा रेडिएटर यूज़ किया है। फ्यूल सिस्टम में एफ आई आता है जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। स्टार्टिंग टाइप में सिर्फ और सिर्फ सेल्फ एंड सेल्फ मिलता है, किक नहीं आता इसमें। Number of six speed gear box मिलेंगे, बोर साइज 81 एम एम की है, स्ट्रोक साइज 65 एम एम की है। साथ में आपको ई ट्वेंटी विथ मतलब B S six with E twenty norms के साथ में ये आती है। सो ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। बात कर लेते हैं इसके माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों अगर माइलेज के बारे में बात करूँ तो देखिए जो माइलेज है ना वो डिपेंड करता है आपके राइडिंग स्किल पे, क्योंकि हर किसी के राइड करने का जो तरीका होता है ना वो काफ़ी अलग होता है। बट मिनिमम दोस्तों ये बाइक फिर भी आपको लगभग 35 के आसपास का माइलेज ऑफर कर ही देगी, ठीक है। और बाकी jawa भाई माइलेज जो है वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसा राइड कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इंजन में jawa की बैचिंग मिलती है, उधर कुछ और बैचिंग मिलती है हल्की। ये फुटेज क्वालिटी बहुत सुपर्ब है। ये रियर ब्रेक है, यहाँ पे आपको रियर फुटेज क्वालिटी बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। दोस्तों रियर में इसमें आपको one thirty one thirty eighty के टायर साइज मिलेंगे, सेवनटीन इंच व्हील के साथ में आते हैं। ये रियर के ब्रेकिंग है जिसमें आपको दो सौ चालीस एम एम की डिस्क प्लेट है और ये ब्रैम सॉरी माई ब्रेक के ब्रेक पैड्स आपको देखने को मिलेंगे, विच इज़ वेरी प्रीमियम, ठीक है। रियर में आप देख पा रहे हैं एग्जॉस्ट में दो एग्जॉस्ट मिलता है, इसमें 192 जिसकी साउंड जो है काफ़ी लाउडी आती है, कंपनी ने इसलिए डुअल एग्जॉस्ट यूज़ किया है। टेल लाइट का डिज़ाइन देख पा रहे हैं दोस्तों, ये टेल लाइट डिज़ाइन है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है और कंपनी ने बिल्कुल नया दिया है, बिल्कुल फैंसी है। और ये भी आपको टर्न सिग्नल लैब बल्ब देखने को मिलेंगे, प्लस ये आपको नंबर प्लेट के लिए यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। और jawa भी काफ़ी फैंसी हो गई है यार, यहाँ पे आपको सीट में भी jawa की मैचिंग मिलती है। बात करें इसकी सीट के बारे में दोस्तों, पुरानी वाली जो आती थी ना उसके कंपेयर में सीट इस बार नया है, कंपनी ने नया सीट दिया है, ये कंपनी के लोगो है। और सीट की क्वालिटी भी मैं देख पा रहा हूँ पहले से बहुत अच्छी सॉफ्ट हो गई है, ताकि आप अच्छी तरीके से कंफर्टेबल राइड कर सकें। यह बाइक का टैंक है, टैंक का डिज़ाइन आप देख पा रहे हैं, पेंट क्वालिटी तो भाई बहुत सुपर्ब है। और यहाँ पे आपको सिंस 1929 की जो बैचिंग है वो भी आपको मिल जाती है। अब स्पीडोमीटर के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आपको पता है कि इसकी यहाँ पे लगती है और स्पीडोमीटर ऑन है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। स्पीडोमीटर में दोस्तों एनालॉग विद डिजिटल मीटर आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको काफ़ी सारे जो फीचर है वो आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। क्या क्या फीचर है मैं आपको बता देता हूँ।
जैसे दोस्तों आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले यहाँ पे आप लोगों को बाइक में ये स्पीडोमीटर मिल रहा है जो कि एनालॉग है। यहाँ पे आपका फ्यूल इंडिकेटर है, वो भी आपको एनालॉग मिलता है। यहाँ पे एबीएस की लाइट है, यहाँ पे लो ऑयल इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर भी आपको मिलेगा, देख पा रहे हैं ये है, और इंजन मालफंक्शन लाइट है। ये सारे फीचर आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। फीचर वाइज बहुत ज़्यादा अच्छी है और इस बाइक में ऐसा गोल सा यानी कि राउंड शेप में जो स्पीडोमीटर है वो काफ़ी मैच भी करता है। स्विचेज में this is pass switch, turn signal है, ये अपना low beam high beam, horn, engine kill switch, hazard का स्विच प्लस एक सेल्फ का जो स्विच है वो आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। प्लस बाइक कैसी लग रही है भाई नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों बात करें इसके डायमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में, आपको बता दूं पहले की जो jawa है उसके कंपेयर में इसकी जो हाइट है वो थोड़ी बढ़ गई है, तो इससे इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी दोस्तों बढ़ गया है। ठीक है, ग्राउंड क्लियरेंस है इसकी लगभग 178 mm की व्हील बेस है, 1449 mm का ड्राई वेट है 184 kg का, फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 13 लीटर की, सीट हाइट 790 mm के आसपास की देखने को मिल जाती है। सो ये था दोस्तों ब्रांड न्यू jawa 350 का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। दोस्तों अगर आपको बाइक देखनी है छत्तीसगढ़ या फिर रायपुर से हो तो मैंने शोरूम का कॉन्टैक्ट नंबर प्लस एड्रेस दे रखा है। अगर आप सामने से बाइक को एक बार रियल लाइफ में देखना चाहते हैं तो ज़रूर आप शोरूम विजिट करिए और बाइक देखिए। देखिए कभी भी जो फ़ोटोज़ एंड Videos होती है ना उसमें भाई बाइक को हम पूरी हंड्रेड परसेंट नहीं समझ सकते, उसमें मुझे तो लगता है कि हम सिक्सटी सेवेंटी परसेंट ही समझ पाएंगे। जब रियल लाइफ में देखते हैं तब हमें समझ में आता है कि एक्चुअल में बाइक कैसी लग रही है। बाकी आपको नई jawa 350 कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।